तो आज हम बनाएंगे नवरात श्पेशल में पमकिन का हलवा यानि की कद्दू का हलवा जो खान में बहुत ही दिस्टी होता है और इतना इजी है इसको बनाना कि आप इसको बार-बार बनाएंगे और इसको नवरात में भोग परशाद के रूप में भी बना सकते हैं तो चल तो एक बार बीच में से कट हो जाएगा उसके बाद मैं इसको कट करूंगी नौर्मल जो हम सब्जी बनाने के लिए लेते हैं तो वही कद्दू है ये तो मैं इतना बाकी मैंने रख दिया है और जो छोटा भाग कटा है इसका मैं बनाऊंगी हलवा तो सबसे पहले हम पंप जलका उतारने के बाद हम छोटे-शूडे पीचिस ब्रम एक करेई तो के लिए श जैस चामताओ जोट छोटे पीचिस में कट करेंगी अब तो और प्रेट मैंगा कट करेंवा है और जोट शूटे-व्छोटे-पीचिस में कात करक्त लेंगी ह। कोगर में डालने के बाद हम इसको दो से तीन बार अच्छे से वाश करेंगे तो यह दिखिए वाश हो गया है अब इसमें थोड़ा से एक चमज के करीब पाइं डालेंगे ने तो इसकी जुरूत नहीं है और तीन सीटी आने तक हम बेट करेंगे तो इसमें तीन सीटी आ गई है और मैंने स्टीम हटा दी है और यह देखिए जो कद्दू है जैसे सॉप्ट हो गए है बहुत ही तो अब हम गैस पे रखेंगे पैन और इसमें डालेंगे देसी की देसी की जब मैट हो जाए तो दो मैंने हरी लाइची डाली है क्रश करके उसक कद्दू तो इसको आ पैन में या कड़ाई में किसी नहीं बना सकते हैं जुरू ने कि नॉन स्टिक पैन होना चाहिए अब इसको हम थोड़ा सा भूनेंगे और जैसे यह बूनेंगा वैसे वैसे यह खुदी मैश होता जाएगा या थोड़ा सा आप हाथ से इस तरह से मैश कर लिजेगा और जो हम डूट डालेंगे ना तब यह खुदी कर जाएगा और मुस्ट यह बहुत ही सॉफ्ट है तो इसको पांच से चे मिनट ही भूनेंगे बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता इसमें तो बस इसको लगाता रहा हम भूनते जा रहे हैं तो मैंने ग्यास की मेडियम रखिए अभी तो यह देखिए इसको अभी पांच मिनट हो गहीं भूनते हुए और थोड़ा से में इस तरह से इसको मैश भी करती जा रहे हैं इसे होगा कि ज्यादा समय नहीं लगेगा समय की बचत हो जाएगी और बहुत ही जल्दी छटपट कद्दू का हलवा बन जाएगा तो अब मैं डाल रही हूं इसमें दूद मलाई के साथ ही और दूद को मैंने पहले से बॉइल किया हुआ था बॉइल करके हलका गुन गुना था और तकरीबन एक कप मैंने दूद डाला है इसमें और जो मलाई हैं वो भी साथ में डाल दिया है तो हमें इसमें मीन पाउडर या मावा डालने की विल्कुल भी जुरूत नहीं है तो बस अब इसमें डालेंगे हम चीनी तो पी दूर जो है वह आप देख सकते हैं राई हो चुका है अब चीनी डालने के बाद भी यह हल्का मेल्ट होगा किसेज में चीन डाल दिया है तो मैंने पांच चमच पांच बड़े चमच रख चीनी डाली है और आप चाहितों इस पर थोड़ा सा कीसर कार इस्तमाल कर सकते और ड्राय होने को पकाइएंगे जिए फोड़ा सा ऐक पेंच ये फूड कलर डाला है और फूड कलर डालने के वीडियो में नहीं दिखा पाई तो बस ड्राय होने तक मैंने इसको पकाया है उपर से एक चमच देशी की मैंने उपर से डाल दिया है और आप देख सकते हैं जो कढ़ाई है वो घी छोड़ने लगा है और बिल्कुल भी कढ़ाई जब इत्म से साफ हो जाए जब आप इसको चलाएं तो इत्म से साफ हो जाए तो समझे कि आपका हलवा एक तम बनके रेडी है तो चलिए इसको हम सर्फ करते हैं तो हलवा रेडी है तो इसको आप इसी तरह से फटाफट से बना सकते हैं चाहे आप इसमें नवरात में आपको लगा सकते हैं माताजी को या फिर आप न बिटा खाने का माना करें तो आप स्कुछर पड़ से बना सकते हैं इसो गार्निश करेंगे अपने फेवरिट ड्राइफ रूट्स के साथ तो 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 का सी लगे मेरी डिवरी उपने करी ना तो तो अप्टी लगे लगी तो अ कर दो